इस प्रॉब्लम में हमें वो वैल्यू ऑफ थीटा निकालना है जिस थीटा पे ये जो ब्लॉक है जस्ट नीचे की ओर स्लाइड कर जाएगा, है ना, या जस्ट स्लाइड करने वाली स्थिति में आ जाएगा। कौन सा थीटा निकालना है? जिस थीटा पे ये जो ब्लॉक है जस्ट नीचे की ओर स्लाइड करना चाहेगा। तो देखिए हम क्या करेंगे, थीटा निकालने के लिए इनका फ्री बॉडी डायग्राम बनाएँगे। तो फ्री बॉडी डायग्राम बनाने के लिए देखिए हम पहले ऊपर वाले का फ्री बॉडी डायग्राम बना रहे हैं, तो ऊपर वाले के लिए आपको ये पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट नजर आया, और जब नीचे वाले का बनाएँगे तो नीचे वाले के लिए ये दोनों पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आपको लेना पड़ेगा। हम पहले ऊपर वाले का बना रहे हैं तो खाली इस पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट की जरूरत आपको पड़ेगी। तो ऊपर वाले का फ्री बॉडी डायग्राम बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ऊपर वाले का वेट लगाया, जो कि ऊपर वाले ब्लॉक के सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे लगेगा और कैसा लगेगा, वर्टिकली डाउनवर्ड। इसका वेट आपको दिया है 100 न्यूटन। इस पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे एक नॉर्मल रिएक्शन लगेगा जो कि इस सरफेस के परपेंडिकुलर लगेगा और ये इसके सीजी से पास होके जाएगा। इसको हमने नाम दिया इट इज आर वन. अब यहाँ पे एक फ्रिक्शनल फोर्स भी लगेगा। वो फ्रिक्शनल फोर्स का डायरेक्शन निकालने के लिए हम सोचेंगे कि इसका मोशन किधर होगा। देखिए नीचे वाला ब्लॉक जब नीचे जाना चाहेगा तो ऊपर वाले ब्लॉक का रिलेटिव मोशन ऊपर की ओर होगा, इसके अपोजिट होगा। क्योंकि इसका रिलेटिव मोशन ऊपर की ओर हो रहा है इसलिए ऊपर वाले ब्लॉक के लिए फ्रिक्शनल फोर्स हम नीचे की ओर बनाएँगे। ये फ्रिक्शनल फोर्स कितना रहेगा, that is mu R one रहेगा। अब हम क्या करेंगे, हमको रस्सी में टेंशन निकालना है। रस्सी है, रस्सी से बंधा हुआ है तो इसमें टेंशन आएगा, तो इसमें जो टेंशन का डायरेक्शन रहेगा वो ऊपर की ओर बनेगा। तो देखिए मैंने इसमें टेंशन का डायरेक्शन टी ऊपर की ओर बना दिया। अब हम ये एंगल भी निकाल लें क्योंकि इसको रिजॉल्व करना पड़ेगा। तो ये एंगल कितना आएगा, ये थीटा के जितना आएगा। तो देखिए इसका फ्री बॉडी डायग्राम आपको इस तरीके से नजर आ रहा है। ये सारे फोर्स मिलके इसको इक्विलिब्रियम में रखेंगे। तो इन सारे फोर्सेस के हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट का एल्जेब्रिक सम जीरो आएगा। तो देखिए 100 न्यूटन के मैं दो कंपोनेंट बना देता हूं। 100 न्यूटन का एक कंपोनेंट इस लाइन के अलोंग लगेगा, वो आपका कितना रहेगा, 100 कॉस 30। ये आ गया। 100 न्यूटन का देखिए दूसरा कंपोनेंट बनेगा, perpendicular to the given component बनेगा। इसको मैंने लिख दिया दैट इज 100 साइन 30। अब मैं ये फोर वेट को हटा सकता हूं। तो देखिए मैं इस इनके इसके दो कंपोनेंट बना चुका हूं, तो इसको हटा के खाली कंपोनेंट दिखाता हूं तो आपका फोर्स सिस्टम इस तरीके का नजर आएगा। ये आपका इक्विलिब्रियम है, तो इसके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट का एल्जेब्रिक सम कितना आएगा, जीरो आएगा। तो देखिए ये इसके हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, तो मैंने लिखा Mu R one plus one hundred sine theta minus T equal to zero. इसके बाद मैंने इसके वर्टिकल कंपोनेंट का एल्जेब्रिक सम को जीरो किया, तो देखिए इसके वर्टिकल आपको नजर आ रहे हैं। वर्टिकल कौन से हैं? एक तो आपका आर वन है और एक आपका हंड्रेड कॉस थीटा है। तो देखिए हमने लिखा R one minus hundred cos theta equal to zero. अब ये दो इक्वेशन है और इसमें देखिए कितने अननोन है, आर, आर वन आपका अननोन है, टी आपका अननोन है, थीटा आपका अननोन है और हमें तो थीटा निकालना है। तो ये दो इक्वेशन से तीन अननोन की वैल्यू फाइंड आउट नहीं हो पाएगी। तो हम यहां से खाली आर वन की वैल्यू उठाएंगे और हम नीचे वाले ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे ताकि हमारा थीटा की वैल्यू निकल पाए। हमको थीटा निकालना है, लेकिन ये दो इक्वेशन है, तीन अननोन है, इसलिए थीटा नहीं निकल पाएगा। इसलिए देखिए हम नीचे वाले ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बना रहे हैं। तो नीचे वाले का फ्री बॉडी डायग्राम बनाने के लिए सबसे पहले नीचे वाले का हमने वेट लगाया, इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे लगाया और वर्टिकली डाउनवर्ड लगाया। इसका वेट आपको दिया 300 न्यूटन। नीचे वाले ब्लॉक ने ऊपर वाले ब्लॉक पे आर वन फोर्स लगाया था, तो ऊपर वाला ब्लॉक भी नीचे वाले ब्लॉक पे आर वन फोर्स लगाएगा। न्यूटन का third law, for every action there is equal and opposite reaction. अगर ये इस पे आर वन लगाएगा तो ये इस पे आर वन लगाएगा। एक नॉर्मल रिएक्शन इसके परपेंडिकुलर भी लगेगा, इसको हमने are to नाम दिया। देखिए नीचे वाला ब्लॉक नीचे की ओर किस मिनिमम एंगल पे आएगा, नीचे वाला ब्लॉक कहां आना चाहता है, नीचे की ओर आना चाहता है, तो नीचे वाले ब्लॉक के लिए फ्रिक्शनल फोर्स ऊपर की ओर लगेगा, opposite to the direction of motion लगेगा। ये कितना लगेगा, ये आपका म्यू आर वन लगेगा और यहां पे भी फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा इन दोनों सरफेस के बीच में, और ये कितना लगेगा आपका म्यू आर टू लगेगा। तो देखिए नीचे वाले का फ्री बॉडी डायग्राम आपको नजर आ गया। चूंकि हमको फोर्सेस के हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट बनाने पड़ेंगे, तो देखिए इसका एंगल भी निकालना पड़ेगा। तो देखिए 300 न्यूटन का मैं एंगल निकाल लेता हूं यहां से, तो ये एंगल आपका कितना आएगा, थी-, थीटा डिग्री आएगा। तो इसका देखिए फ्री बॉडी डायग्राम बन गया। अब देखिए 300 न्यूटन को मैं दो कंपोनेंट में रिजॉल्व कर लेता हूं। 300 न्यूटन का एक कंपोनेंट इधर लगेगा, ये आपका कितना हो जाएगा 300 कॉस थीटा। 300 का देखिए दूसरा कंपोनेंट मैंने बनाया perpendicular to the given component, इसको मैंने लिखा 300 साइन थीटा। अब मैं 300 को हटा सकता हूं। तो देखिए 300 न्यूटन को मैंने हटा के आपको ये आप देखिए इसको ये आपका हट गया है। अब हम क्या कर रहे हैं, इनके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट का एल्जेब्रिक सम कर रहे हैं। तो ये आपका हॉरिजॉन्टल हो गया, ये भी आपका हॉरिजॉन्टल हो गया और ये भी आपका हॉरिजॉन्टल हो गया। तो ये देखिए एक इक्वेशन बन गई। और इनके वर्टिकल कंपोनेंट का एल्जेब्रिक सम करेंगे तो ये आपका वर्टिकल हो गया, ये भी आपका वर्टिकल हो गया और ये भी आपका वर्टिकल हो गया। तो ये देखिए वर्टिकल कंपोनेंट का मैंने एल्जेब्रिक सम कर लिया। अब ये दो इक्वेशन है, इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके ये आर वन की वैल्यू कितना पुट कर देंगे, 100 कॉस थीटा, यहां पे पुट कर देंगे 100 कॉस थीटा, तो are to की वैल्यू भी आ जाएगी। आर वन आ गया, are to आ गया, आर वन are to की वैल्यू हम इस वाले इक्वेशन में पुट कर देंगे और म्यू की वैल्यू आपको क्वेश्चन में दिया है 0.25 और इक्वेशन को हम सॉल्व कर लेंगे।
इक्वेशन को हम सॉल्व कर लेंगे। तो जब R1 की वैल्यू यहाँ पे आप पुट करेंगे 100 कॉस थीटा, तो R2 की वैल्यू आ जाएगी। और जब इक्वेशन आप सॉल्व कर लेंगे तो थीटा की वैल्यू आ जाएगी 22.61 डिग्री। तो इस तरीके से आप मिनिमम वैल्यू ऑफ थीटा निकालेंगे।